Hello dear friends, welcome to my YouTube channel English Learning Really Made Easy. दोस्तों आज हम देखने जा रहे हैं हमारा अगला tense, that is future perfect continuous tense. Video थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन आपसे ये हम्बल रिक्वेस्ट है कि इसको लास्ट तक देखें, तभी जाकर ये टेंस आपको समझ में आएगा दोस्तों। क्योंकि आज तक हमने कई बार कई क्लासेस में इसको पढ़ा है, स्कूल्स में इसको सीखा है, लेकिन हमें ये समझ में नहीं आया। रीज़न ये है कि हम उसकी सिचुएशन को नहीं समझ पाए। किसी भी टेंस को सीखना अगर है दोस्तों तो उसकी सिचुएशन को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। टेंस और ग्रामर लर्निंग का मतलब सिर्फ ये नहीं कि कौन सा हेल्पिंग वर्ब कहाँ लगा दे और किस फॉर्म में वर्ब को कहाँ यूज़ कर ले, कौन सा सफिक्स कहाँ लगा दे, सिर्फ यही ग्रामर नहीं है दोस्तों। एक्चुअली ये है कि सेंटेंस कंस्ट्रक्शन आने के बाद भी हमको ये बात का पता होना चाहिए कि ये पर्टिकुलर सेंटेंस मैं किस सिचुएशन में यूज़ करने वाला हूँ। जब तक आपको ये चीज़ समझ में ना आए, इसका मतलब आपको कुछ भी ग्रामर नहीं आता है। तो आइए हम इसको डीप में देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे definition of future perfect continuous, then we will go for structure of future perfect continuous tense, then master example of future perfect continuous tense, and the most important part. दोस्तों अक्सर मैं ये गौर कर रहा हूँ, बहुत से लोग बीच में ही वीडियो छोड़ देते हैं। देखिए मैं कोशिश करता हूँ सिंपल भाषा इस्तेमाल करने की, हिंदी में मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ ताकि आपको आसानी से समझ में आए। अगर आप बीच में वीडियो छोड़ दोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। ये इस टेंस की जान है दोस्तों। मैं हर चैप्टर में, ऑलमोस्ट डिफ़िकल्ट चैप्टर्स में मैं कंपैरेटिव स्टडी कर रहा हूँ दोस्तों, जैसे present perfect continuous, past perfect continuous और Future_Perfect_Continuous, इन तीनों को अपन एक ही जगह हम डिस्कस करने वाले हैं ताकि तीनों का हमें सिमिलैरिटी और डिफरेंसेस का पता चल जाए, तो ये परमानेंट हमारी मेमोरी में बैठ जाएगा। और लास्ट में हम देखेंगे कुछ examples of future perfect continuous tense. तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं डेफिनेशन के साथ। The definition of future perfect continuous tense. The future perfect continuous tense is used to show an action going on at a certain point of time that will end in the future. दोस्तों इसको समझने की कोशिश कीजिए। Future_Perfect_Continuous Tense हमें उस क्रिया के बारे में, उस कार्य के बारे में, उस काम के बारे में बतलाता है जो भविष्य में किसी पर्टिकुलर समय पर चल रहा होगा और फ्यूचर में जाकर कहीं पर एंड हो जाएगा।
समझ में आ रहा है? भविष्य में वो कार्य फ्यूचर में यानी भविष्य में चल रहा होगा किसी पर्टिकुलर समय तक। देखिए उसे टाइमलाइन पे हम समझने की कोशिश करते हैं। ये पूरा पास्ट है दोस्तों, प्रेजेंट और ये दो लकीर के बीच में ये पूरा पास्ट है और ये प्रेजेंट सिर्फ एक लाइन है और यहाँ से आगे पूरा फ्यूचर है। देखिए फ्यूचर में ये पर्टिकुलर समय पे ये कार्य चल रहा होगा और आगे भी चलता रहेगा। ठीक है दोस्तों, बस यही सिचुएशन हमको समझना है। इसी को कहते हैं Future_Perfect_Continuous. परफेक्ट इसलिए कहा क्योंकि कुछ हिस्सा काम का हो चुका होगा यहाँ तक और कुछ चल रहा होगा, इसलिए ये, ये हिस्सा परफेक्ट और ये होगा कंटिन्यूअस। आइए इसे हम कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं। By next June I shall have been teaching English for 26 years. अगले जून में मुझे इंग्लिश पढ़ाते हुए 26 साल पूरे हो रहे होंगे। देखिए ये अगला जून है, सपोज ये जो लकीर है ये लाइन है, अगला जून है और ये पर्टिकुलर टीचिंग की जो एक्टिविटी है चल रही होगी और यहाँ एक पर्टिकुलर टाइम मेरा कंप्लीट हो रहा होगा, यानी कि 26 साल, और फिर भी ये कार्य आगे चल रहा होगा if God wills. Next example, by 2024 we shall have been living in London for 20 years. 2024 तक हम लंदन में रहते हुए हमको 20 साल पूरे हो रहे होंगे, यानी 2024 को 20 साल हो जाएंगे, यानी ये अभी भी रह रहे हैं, यानी कि प्रेजेंट में भी वो रह रहे हैं और यहाँ तक फ्यूचर में भी रहेंगे। यहाँ एक पर्टिकुलर समय पे उनको 2024 में 20 साल कंप्लीट हो जाएंगे और वो आगे भी रह रहे होंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल है दोस्तों, audience will have been enjoying the musical drama before the game starts. Game शुरू होने से पहले ऑडियंस कुछ समय के लिए म्यूज़िकल ड्रामा एंजॉय कर रही होंगी। ये सब भविष्य की बातें हैं दोस्तों, इसे सिर्फ हम इमेजिनेशन में ही करते हैं। आइए इसे एक Master Example और स्ट्रक्चर के साथ समझते हैं। Structure of Future_Perfect_Continuous tense. सबसे पहले होगा दोस्तों सब्जेक्ट, फिर हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब में शैल हैव बीन या विल हैव बीन और अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट, और वर्ब को आईएनजी आता है। Master Example में आई और वी के साथ हमेशा शैल हैव बीन, लेकिन जैसा कि मैंने बताया मॉडर्न इंग्लिश में आपको विल हैव बीन भी देखने को मिल सकता है। Then sentence will be completed, I shall have been shopping before you come home. तुम्हारे घर आने से पहले मैं शॉपिंग कर रहा होऊंगा। मीन्स मेरा शॉपिंग करने का जो कार्य है वो चल रहा होगा, चालू रहेगा जब तक तुम घर नहीं आ जाते।
Then we, they, Naveed and Javed means अनेक वचन, एक वचन और ही शीट, यानी कि आई और वी को छोड़ के बाकी सब के साथ आएगा will have been playing. Okay दोस्तों, आगे कोई भी वर्ब हम ले सकते हैं, लेकिन will have been आएगा सेकेंड और थर्ड पर्सन के साथ। ओनली फर्स्ट पर्सन यानी कि सिंगुलर आई और plural we, only first person के साथ शैल हैव बीन आप ले सकते हो। देखिए ये एक सेंटेंस को, you will have been playing football before it rains, बारिश होने से पहले तुम फुटबॉल खेल रहे होंगे। तो आइए हम इनका कंपैरिजन देखते हैं और क्या डिफरेंसेस है इन तीनों टेंस में हम समझने की कोशिश करते हैं। Differences among present perfect continuous, past perfect continuous and future perfect continuous tense. ये मेरा रूल देखते हैं दोस्तों। In all perfect continuous tenses I N G is added to the main verb, first form of verb, and only helping verbs are changed. ये तो हमें पता है दोस्तों, सिर्फ हेल्पिंग वर्ब ही बदलते हैं और हर कंटिन्यूस में, चाहे वो कोई भी कंटिन्यूस हो, present continuous, past continuous, future continuous, present perfect continuous, past perfect continuous, future perfect continuous, जहाँ भी कंटिन्यूस का नाम आ जाए वहाँ वर्ब को आईएनजी लगाना कंपलसरी है। तो देखिए इन तीनों सेंटेंस में तीनों अलग-अलग टेंस के हैं, लेकिन सब के साथ कॉमन चीज़ है ING with the main verb, completing, completing, completing. आइए पहले एग्जाम्पल को हम देखते हैं और उससे पहले हम ये देखेंगे helping verbs according to the tense ये कैसे बदलते हैं। Present Perfect Continuous के हेल्पिंग वर्ब है have been, has been, I, we, you, they और अनेक वचन के साथ आएंगे have been, he, she, it और एक वचन के साथ आएगा has been. Past perfect continuous में बहुत आसान है दोस्तों, एक ही हेल्पिंग वर्ब है हैड बीन, किसी भी सब्जेक्ट के साथ हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और Future_Perfect Continuous में again I told you shall have been या will have been, लेकिन मॉडर्न इंग्लिश में ज़्यादातर आपको will have been दिखाई देगा। चलिए इनके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। I shall have been completing my homework for two hours. मैं दो घंटों से अपना, I have been completing my homework for two hours, मैं दो घंटों से अपना होमवर्क कर रहा हूँ। मीन्स दो घंटे हो चुके हैं और अब भी काम चालू है, अभी भी पूरा होमवर्क कंप्लीट नहीं हुआ है। तो हमें तो याद होगा दोस्तों, आपको मैंने इंडिविजुअल उस टेंस में सिखाया था, या तो आप फॉर लेकर ड्यूरेशन बतलाते हो या सिंस लेकर पॉइंट ऑफ टाइम बतलाते हो, लेकिन ये कंपलसरी है जब भी हम Present Perfect Continuous की बात करें तो हमें स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ एक्टिविटी, वो कब से वो कार्य शुरू हुआ, या तो हम वो बतलाएंगे या कितना ड्यूरेशन हो गया वो बतलाएंगे। अगर ड्यूरेशन बता रहे हैं तो हम फॉर लेंगे, जैसे टू आवर्स ड्यूरेशन है, और अगर हम स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ टाइम बतलाते हैं एक्टिविटी का तो हम उसको सिंस के साथ बतलाते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है दोस्तों, I had been completing my homework for two hours when he came. देखिए Past Perfect Continuous में हमने दो दो एक्टिविटी बतलाई है, when he came.
और यहाँ पे देखिए वर्ब को आईएनजी आया है और हैड बीन एक ही हेल्पिंग वर्ब है किसी के भी साथ। नेक्स्ट है I shall have been completing my homework for two hours by evening, यानी इवनिंग में मुझे अपना होमवर्क पूरा करते हुए <clears throat> दो घंटे हो रहे होंगे। मीन्स तब भी मेरा होमवर्क पूरा नहीं हुआ होगा, चल रहा होगा। I shall have been completing my homework, मेरा होमवर्क पूरा नहीं हुआ होगा, बल्कि मुझे इवनिंग में होमवर्क करते हुए दो घंटे पूरे हो रहे होंगे, लेकिन होमवर्क चल रहा होगा, यानी कि वो पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं होगा। आई होप कि you have understood this. Let's move ahead. Examples दोस्तों, यहाँ पर मैंने सिर्फ एग्जाम्पल दिया हूँ, यूजेस नहीं बतलाया, क्योंकि Future_Perfect_Continuous Tense के कोई ख़ास यूजेस अवेलेबल नहीं है, क्योंकि ये रेयरेस्ट केसेस में आता है दोस्तों। हमारी लाइफ में ऐसे सिचुएशन बहुत ही रेयर होती है, इसलिए इसके कोई स्पेशल यूजेस नहीं है। तो हम कुछ एग्जाम्पल्स के ज़रिए इसको और समझ लेते हैं। By tomorrow at this time we shall have been flying to USA for 10 hours. देखिए बाय यानी तक, तो पर्यंत, कल तक, by tomorrow at this time, कल इस टाइम तक, ठीक है। We shall have been flying, हम फ्लाई कर रहे होंगे यूएस के लिए फॉर 10 आवर्स, हमें फ्लाई करते हुए 10 घंटे हो रहे होंगे, यानी कि फिर भी फ्लाई चालू होगी, हम लैंड नहीं कर रहे होंगे, ठीक है। Next example, he will have been driving for 3 hours by evening. Evening में, इवनिंग तक उसे गाड़ी ड्राइव करते हुए 3 घंटे हो रहे होंगे, यानी कि फिर भी वो ड्राइव कर रहा होगा। तो यही तो सिचुएशन होती है दोस्तों। Future_Perfect_Continuous में हम ऐसे काम को बतलाते हैं जिसे एक एक पर्टिकुलर फ्यूचर के टाइम में कोई पर्टिकुलर ड्यूरेशन वो पूरा कर रहा होगा, लेकिन एक्टिविटी पूरी कंप्लीट नहीं होगी। Next example, they will have been travelling around the world before they reach India. वो इंडिया पहुंचने से पहले अराउंड द वर्ल्ड का ट्रैवल कर रहे होंगे, यानी वो वर्ल्ड ट्रिप पे गए होंगे, वर्ल्ड टूर पे गए होंगे, तो इंडिया आने से पहले वो बहुत सी कंट्रीज़ को विजिट कर रहे होंगे। And the last example, I will have been arranging my notes before my lecture starts. मेरा लेक्चर स्टार्ट होने से पहले मैं अपने नोट्स अरेंज कर रहा होऊंगा। तो इस तरीके से हमने देखा है दोस्तों, Future_Perfect_Continuous Tense का जो इस्तेमाल है बहुत ही रेयर होता है, लेकिन अगर ध्यान से इस वीडियो को आप दोबारा देखें और बार-बार देखें तो मुझे उम्मीद है कि आपको बिल्कुल सिचुएशन क्लियर हो जाएगी। इन केस अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आती है तो feel free to send me the comments in the comment box. जब तक आप लोग मुझसे कम्युनिकेट नहीं करोगे दोस्तों तो ये सिर्फ वन वे ट्रैफिक ही रहेगा।
अगर एजुकेशन चाहिए तो यकीन मानिए इसे बाइपोलर सिस्टम कहा गया है, जिसके दो पोल है, एक पोल स्टूडेंट और दूसरा टीचर। अगर एक ही पोल मेहनत कर रहा है और दूसरा अगर पैसिव लिसनर है तो उतनी अच्छे से एजुकेशन नहीं हो पाएगी। मैं चाहता हूँ आप भी इंटरेक्टिव बन जाए, जिस तरीके से मैं ईगरली वेटिंग कर रहा हूँ। अगर किसी को कोई डाउट होता है तो definitely we can think about clearing doubt session. तो बहुत सी चीज़ें हैं, आप देखिए। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशंस मिलता रहे। और दोस्तों, आज हमने पूरा फ्यूचर टेंस, आ, मिलाकर पूरे बारह टेंसेस को कंप्लीट कर लिया है। अगला मेरा वीडियो आने वाला है अब interrogative, negative and negative interrogative, affirmative. मैं अब हर टेंस का, यानी कि सिंपल प्रेजेंट के पूरे चार पांच यूजेस, इंटरोगेटिव, नेगेटिव, अफर्मेटिव, इसी तरीके से present continuous, present perfect, perfect continuous, सबका इंडिविजुअल एक एक के ऊपर वीडियो बनाने वाला हूँ और मुझे उम्मीद है कि आप उसको एंजॉय करोगे। Please write me about your opinion regarding my teaching and take care. God bless you all. Bye bye. Keep watching, keep learning.